नमस्कार दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में जय लक्ष्मी माता जरूर लिखें। दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बताएंगे कि घर में तुलसी के पौधों को किस दिशा में लगाना चाहिए और कैसे लगाना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, तुलसी के पौधे से रिलेटेड संपूर्ण जानकारी हम देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करेंगे। तो हिंदू धर्म में तुलसी के पौधों को बहुत महत्व दिया गया है, ये आप और हम सभी लोग जानते हैं। हर घर में एक tulsi ka podha अवश्य होता है। अगर आपके घर में tulsi ka podha नहीं है, अभी तक आपने अगर tulsi ka podha नहीं लगाया है, तो आप अवश्य मेरी इन बातों को मानकर, इन नियमों का पालन कर आप अपने घर में एक tulsi ka podha अवश्य लगाएं। तुलसी को हिंदुओं में देवतुल्य माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि तुलसी के पौधों में लक्ष्मी जी वास करती हैं और इसीलिए इसे विष्णु प्रिय भी कहा जाता है। tulsi ka podha सेहत के लिहाज से बहुत अच्छा है। घर में यदि आप tulsi ka podha लगाती हैं तो घर के आसपास के वातावरण अच्छा बना रहता है और यदि आप रोजाना तुलसी का सेवन करती हैं तो इससे आपका स्वास्थ्य अच्छा बना रहता है। मगर बहुत ज़रूरी है कि आप घर में तुलसी के पौधों को सही दिशा में रखें। तुलसी के पौधों से लोगों की धार्मिक आस्थाएं तो जुड़ी ही है, साथ ही tulsi ka podha सेहत और वास्तु के नज़रिए से बहुत लाभदायक है। कई लोग अपने घर में तुलसी के पौधों को कहीं पर भी लगा देते हैं, मगर ऐसा करने से आपको लाभ की जगह नुकसान हो सकता है। तो चलिए जानते हैं tulsi ka podha लगाने का सही डायरेक्शन। आपको अपने घर में tulsi ka podha पूर्व दिशा में लगाना चाहिए। अगर आपके घर में पूर्व दिशा में कोई स्थान नहीं है जहां पर तुलसी का पौधा लगाया जा सके तो आप इसे उत्तर दिशा में भी लगा सकती हैं। आप इन दोनों ही दिशा में, जिस दिशा में भी tulsi ka podha लगा रही हैं, ध्यान रखें कि वहां भरपूर सनलाइट, सूरज की रोशनी आती हो। इस बात का भी ध्यान रखें कि तुलसी के पौधों को सीधी धूप में ना रखें। दूसरी बात है, बहुत सारे लोग तुलसी के पौधों को घर के आंगन में सेंटर में रख देते हैं, मगर यह सही स्थान नहीं है तुलसी के पौधे का रखने का। तुलसी के पौधों को हमेशा घर के किसी कोने में रखना चाहिए। आपको बता दें कि अगर आप उत्तर दिशा में tulsi ka podha रखती हैं तो आपके घर में नॉर्थ पोल एनर्जी आती है, और अगर आप पूर्व दिशा में tulsi ka podha रखती हैं तो आपके घर में सोलर एनर्जी आती है। अगर आप तुलसी के एक से ज़्यादा पौधे लगा रही हैं तो ध्यान रखें कि आपको तीन, पाँच, सात ऑड संख्या में इन पौधों को लगाना है। हिंदू धर्म में इवन से ज़्यादा ऑड संख्याओं को ज़्यादा शुभ माना जाता है, इसलिए जब भी आप घर में tulsi ka podha लगाती हैं तो आपको हमेशा तीन, पाँच या सात किसी और विषम संख्या में tulsi ka podha लगाना चाहिए।
आप जहाँ भी tulsi ka podha लगा रही हैं उस स्थान को साफ रखें। ध्यान रखें कि tulsi ka podha जहाँ भी आप रखती हैं वहाँ पर आप भूल से भी झाड़ू या डस्टबिन न रखें। तुलसी को देवतुल्य माना जाता है। वास्तु के लिहाज से तुलसी को बहुत ही शुभ पौधा माना जाता है। अगर आप तुलसी के पौधों को साफ रखती हैं तो आपके घर में देवी लक्ष्मी का सदावास रहता है और पीढ़ियों तक देवी लक्ष्मी की कृपा आप पे बनी रहेगी। आपको हर पंद्रह दिन के बाद ए तुलसी के पौधों की सफाई भी करनी चाहिए। आपको हर कुछ कुछ दिन के इंटरवल में तुलसी के पौधों की सफाई करनी चाहिए। आपको इनमें कीटनाशक, पोषक तत्व और मिट्टी को ऊपर नीचे करते रहना चाहिए। ऐसा करने से आपका tulsi ka podha हमेशा स्वस्थ रहेगा। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि आपके घर में दो से अधिक लोग रहते हैं तो सभी एक ही दिन में तुलसी में जल ना डालें। ज़्यादा पानी से तुलसी की जड़ें खराब हो जाती हैं। तो दोस्तों, आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।